Hello guys welcome back to my video आज हम कर रहे हैं अपनी Kia Carens के इंफोटेनमेंट सिस्टम का रिव्यू आपको अगर जानना है इसमें क्या क्या फीचर्स है क्या क्या ऑप्शंस है, हम इसके साथ क्या क्या मतलब कर सकते हैं बेसिकली सो ये रिव्यू आज मैं बना रहा हूँ। वीडियो में बने रहे और देखिए इसमें क्या क्या है। सो स्टार्ट करते हैं इसके होम स्क्रीन से। होम स्क्रीन में अपने को मिलता है एक मेन्यू रेडियो ऑन ऑफ़ और ऑल मेन्यू फ़ोन मीडिया और सेटिंग फ़र्स्ट हम ऑल मेन्यू से स्टार्ट करेंगे। स्क्रीन बड़ी कर ऑल मेन्यू ओके इसमें फ़र्स्ट ऑप्शन अपने को फ़ोन मिलता है, अपना कौन सा कौन सा फ़ोन इसमें पेयर है, आपको पेयर करना है, नहीं करना है, वो ऑप्शन मिल जाता है। फ़ोन प्रोजेक्शन मतलब अगर आप ब्लूटूथ कनेक्ट करते हो, उसके बाद अपना ऑटोमेटिकली आपको इधर ऑप्शन आता है एंड्रॉयड ऑटो या फिर एप्पल कार कारप्ले का। अगर आपको कनेक्ट करना है तो आप डायरेक्टली इधर प्रेस कर सकते हो और आप कनेक्ट कर सकते हो, वो भी वायरलेसली। तीसरा ऑप्शन देखेंगे वॉइस मेमो, ये कुछ काम का नहीं है। रेडियो रेडियो अगर आपको ऑन करना है, ऑफ़ करना है तो रेडियो। उसके बाद अपने को ये मीडिया का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इधर आपका F M A M Bluetooth audio U S B या फिर एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले आपको जो भी कनेक्ट करना है आप इधर से कर सकते हो। उसके बाद डी आर वी एम अभी इसके जो लग्जरी और लग्जरी प्लस वेरिएंट है, उसमें आपको इधर एक बटन मिलता है पर्टिकुलर जिधर से आप जो डी आर वी एम मतलब रियर का कैमरा जब अपनी गाड़ी रनिंग में होगी तब स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन इसमें वो बटन तो नहीं है बट आप वो फीचर यूज़ कर सकते हो। खाली आपको हैंड ब्रेक डाउन करना है डी आर वी एम क्लिक करना है और देखो अभी क्या vehicle power must be on okay wait हाँ देखो डी आर वी एम ये आपका कैमरा है, ये जो है वो रनिंग के टाइम भी चालू रह सकता है। खाली आपको जो ये डी आर वी एम का बटन प्रेस कर, अभी हम इसको बंद करते हैं फ़िलहाल। बाद में आप उनको क्वाइट मोड मिलता है। अगर आपको साउंड का जो बेस और सब मतलब टोटल साउंड है वो कम करना है तो ये आप प्रेस कर सकते हो, साउंड डिक्रीज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ओके, ये अभी मैं हटा देता हूँ। बाद में सेटिंग मिलती है, सेटिंग में आपको एक मिनट इस पर बाद में आएंगे। देन फ़ोन, इधर में आप वही सेम, मीडिया वही सेम, सेटिंग। पहले आपको साउंड मिलता है। अगर ये जो है स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यूम कंट्रोल, आपकी स्पीड अगर इंक्रीज़ होगी तो साउंड कम होगा और अगर स्पीड डिक्रीज़ रहेगी तो साउंड ज़्यादा रहेगा। ये इधर कुछ आपको कंट्रोल उसके मिल जाते हैं। पोजीशन, आपको साउंड की पोजीशन कैसे चाहिए, आगे के दो स्पीकर चालू चाहिए, एक ही चालू चाहिए, सेंटर में चाहिए, वो इक्विलाइज़र आप इधर से अपना बेस, मिड रेंज और ट्रेबल सेट कर सकते हो। गाइडेंस, गाइडेंस वॉल्यूम मतलब ये आपको रिंगटोन की वॉल्यूम कितनी चाहिए, बीप कितनी चाहिए, अलर्ट्स कैसे चाहिए। रेडियो नॉइज़ कंट्रोल मतलब रेडियो का नॉइज़ आपको माइल्ड चाहिए, ओरिजिनल चाहिए, स्ट्रॉन्ग नॉइज़ रिडक्शन चाहिए। फिर उसके बाद अपने को मिल जाता है ये डिवाइस कनेक्शन, जो कि वही ब्लूटूथ कनेक्ट अगर आपको करना है वो आप कर सकते हो, ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हो, auto connection priority, Bluetooth system info, वही सब, मतलब अपना क्या नाम है व्हीकल का, वे मैं किया ही रखूँगा। फ़ोन प्रोजेक्शन अगेन वही एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले, अभी इधर आईफोन कनेक्ट है और एंड्रॉयड भी कनेक्ट है।
उसके बाद अपने को बटन मतलब ये जो अपना पर्टिकुलर आप स्टार का बटन देख सकते हो, एक इस स्टार के बटन को आपको कौन सी चीज़ अटैच करनी है मतलब वो अगर स्टार आप दबाओगे तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ ऑन हो जाएगी। अभी इधर मैंने फ़िलहाल D R V M set किया है मतलब अगर मैं ये स्टार दबाऊंगा तो अपना D R V M automatically on हो जाएगा। वही आपको स्टेयरिंग व्हील पे भी मिलता है, ये देखो ये स्टार आप देख सकते हो, वो भी आप, आपको क्या चाहिए क्या नहीं वो आप सेट कर सकते हो। ये कुछ इधर कंट्रोल है। जनरल में हम जाएंगे तो इधर सब सॉफ्टवेयर का info, date, time, language, keyboard वो सब है, उसका कुछ लेना देना नहीं है। वाईफाई में अगर जाएंगे फिर वही जो अपना फ़ोन प्रोजेक्शन रहता है वो इधर से आप ऑन ऑफ कर सकते हो। क्लाइमेट में अगर जाएंगे तो ये कुछ काम का नहीं है। <laughs> तो देख सकते हो ये था Kia Carens का जो प्रेस्टीज और प्रेस्टीज प्लस मॉडल में इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है उसका एक छोटा सा रिव्यू। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बना है ताकि आपको भी तकलीफ ना हो। इधर भी आप देख सकते हो ट्यून का बटन है, सेटअप है, सीक, ट्रैक, इधर सब इसके रिलेटेड कंट्रोल्स है। इधर आपको मिलता है वॉइस कमांड, इधर मोड, वॉल्यूम, अपना जो एफएम का आपको कौन सा स्टेशन चाहिए वो, कॉल कट करने के लिए, उठाने के लिए, और एक स्टार का बटन। ये ही कुछ है इस जो पर्टिकुलर अपना स्क्रीन है उसके रिलेटेड सब। डिस्प्ले ऑफ करना है तो उधर से ऑफ कर सकते हो, डिजिटल रखना है तो डिजिटल रख सकते हो या फिर एनालॉग भी रख सकते हो। Thank you so much to watch this video. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।